Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collective reading है और आज हम करने जा रहे हैं आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स, थॉट्स और उनका नेक्स्ट एक्शन आपके लिए क्या हो सकता है। सो, ये सब कुछ हम आज की रीडिंग में जानेंगे, रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ। सब लोगों के लिए ये रीडिंग ओपन है और ये रीडिंग बिल्कुल टाइमलेस है। जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो, शुरुआत में मैं आपसे कहती हूँ कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं। ये एक General Reading है, ज़रूरी नहीं है कि सबके साथ रेजोनेट करे और आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है। सो, मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच आप सब लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग और देखते हैं कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं और फिर हम देखेंगे उनका next action. Yes and no भी होगा, लेटर्स और नंबर्स भी होंगे। रीडिंग को आपने आखिर तक देखना है ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो। आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और thoughts. So friends, I really hope कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। इस दफ़ा सैटरडे संडे को भी क्विक एनर्जी अपडेट आई और हमेशा आया करेगी। आप लोगों ने बहुत ज़्यादा इसरार किया तो मैंने सोचा कि मुझे आपकी बात माननी चाहिए because channel है ही आप लोगों का। तो जैसा आप सजेस्ट करेंगे वैसा ही मैं आप लोगों के लिए करूँगी। मुझे ब्रेक चाहिए होता है बट मैंने उसके लिए सोल्यूशन निकाल लिया है। सेवन ऑफ वॉन्ड्स, आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स। <clears throat> स्पिरिट उनकी करंट फीलिंग्स और thoughts. Nine of pentacles, eight of cups, but इसको हमने देखा कि रिवर्स में आ रहा था। फोर ऑफ वॉन्ड्स को क्लैरिफाई कर दिया है द वर्ल्ड ने। तो मुझे यहाँ पर क्लियरली पता है क्या एनर्जी फील हो रही है। ये इंसान कमिटमेंट से भागते हैं, कमिटमेंट इशू है आपके पर्सन को। हम्म, मे बी कन्फेशन से भी भाग रहा है कोई। कुछ लोगों के लिए अनकन्फेस्ड सिचुएशन हो सकती है, बट मुझे ज़्यादातर आप मेजोरिटी के लिए लग रहा है कि आपके पर्सन ना शादी की बात पर, कमिटमेंट की बात पर या तो बहुत ज़्यादा डिफेंसिव कंफ्यूज हो जाते हैं या फिर चिड़चिड़े हो जाते हैं, सही जवाब नहीं देते हैं बिकॉज़ वो शायद रेडी नहीं है कमिटमेंट के लिए। और उसका ये रीज़न हो सकता है वो ये कहते होंगे मेरे गोल्स हैं, मेरा ये है, मेरा वो है, मुझे अभी नहीं करना, मैं अभी रिस्पॉन्सिबिलिटी कैसे लूँ। वो बहाने बनाते हैं आपके साथ। बेसिकली उनको deep down fear of commitment है।
ये देखिए कितना ज़्यादा यहाँ पर एंग्जाइटी आ रही है, बट चाहते हैं ऑफिशियल करना आपके साथ इस कनेक्शन को। बट आपके पर्सन अपना सिंगलहुड बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं, उन्होंने किया है। हो सकता है काफ़ी टाइम सिंगल रहने के बाद वो एक रिलेशनशिप में आए हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा ना उनके अंदर एक फियर है। बॉटम ऑफ द डेक पर हमारे पास है नाइट ऑफ कप्स। सो जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया है कन्फेशन, उनकी तरफ से कन्फेशन आ रहा है। एक तो मुझे ये नज़र आ रहा है यहाँ पर, ये ओवरऑल एनर्जी थी, उससे भी नीचे आप देखें हमारे पास टेन ऑफ पेंटिकल्स है जो कि हमने रिवर्स में देखा है। और इसका मतलब ये हो सकता है वही बात कि ये इंसान आपसे शादी करना चाहते हैं लेकिन अभी रेडी नहीं हैं। तो मुझे तो यहाँ पर शादी की सिचुएशन बहुत ज़्यादा लग रही है कुछ लोगों के लिए। अब दो ग्रुप्स हैं यहाँ पर, आपने कंफ्यूज नहीं होना। एक वो ग्रुप है जहाँ पर फियर ऑफ कमिटमेंट है, शादी के लिए तैयार नहीं है आपके पर्सन। अब जाहिर है कि हर इंसान शादी के लिए नहीं देख रहा है। दूसरा ग्रुप वो है जहाँ पर आपके पर्सन सिंपली एक रिलेशनशिप में आने से डर रहे हैं, फीलिंग्स हैं उनके दिल में आपके लिए इमोशनल, उन्हें प्यार है आपसे, लेकिन वो कन्फेस नहीं करना चाह रहे हैं, कन्फेस करने से डरते हैं। उनको लगता है कि जब कन्फेस कर दिया तो रिलेशनशिप ख़राब हो जाएगा, पहले जैसा नहीं रहेगा, जो खूबसूरती अभी हमारी दोस्ती में है, हमारे प्यार में है, वो नहीं रहेगी। तो इस वजह से हो सकता है कि ये इंसान कन्फेस ना कर रहे हों। तो आई होप आप लोग कंफ्यूज नहीं हुए होंगे। ये दो ग्रुप्स मुझे आज की रीडिंग में नज़र आ रहे हैं क्योंकि हर कोई शादी के लिए नहीं देख रहा है। बट मुझे आपके पर्सन के अंदर फियर ऑफ कमिटमेंट, रिलेशनशिप, कुछ ना कुछ इस तरह की एक टेंशन नज़र आती है कि वो ये फील करते हैं कि आई एम नॉट रेडी। उन्हें सिंगल रहने का बहुत शौक़ है, एक चार्म है कि मतलब सिंगल लाइफ बड़ी मज़े की होती है, बैचलर लाइफ से वो शायद निकलना नहीं चाहते हैं लेकिन आपको भी चाहते हैं। तो वो इस सारी सिचुएशन में ना उनको बड़ी हो रही है टेंशन कि मुझे सिंगल लाइफ भी इंजॉय करनी है बट मुझे इस इंसान से भी प्यार है, मुझे इसको भी नहीं छोड़ना है, राइट। इस तरह की एक फीलिंग है। तो यहाँ पर एरीज, लियो, सैजिटेरियस बहुत स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर फायर साइंस। फायर साइंस तो वैसे भी किसी के काबू में नहीं आते हैं अगर आप लिटरली किसी फायर साइन से डील करें, और काबू में कोई भी किसी के नहीं आता है वैसे तो, अगर हम जनरली एक बात करें तो। यहाँ पर मुझे और पाइसीज, कैंसर, स्कॉर्पियो नज़र आ रहा है और वर्गो, ये स्टार साइंस हैं। लेकिन मैं हमेशा आपसे ये कहती हूँ कि आपने एनर्जी पे फोकस करना है। अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। तो मुझे ये भी फील हो रहा है कि बहुत टाइम सिंगल रहने के बाद जब आपके पर्सन का एक कनेक्शन बना, किसी के लिए उनके दिल में इतना ज़्यादा प्यार आ गया यानी आपके लिए, तो वो एकदम से घबराए, एकदम से टेंशन ये भी हो गई आपके पर्सन को कि वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि किसी से उनका कनेक्शन बन जाएगा, फीलिंग्स ऐसे डेवलप हो जाएंगी। तो ये एक फियर जो यहाँ पर कमिटमेंट का, रिलेशनशिप का आ रहा है, इसलिए भी आ रहा है क्योंकि वो काफ़ी टाइम सिंगल रहे हैं।
और बैचलर रहे हैं, तो उनको डर लगता है रिलेशनशिप में आने से या सेटल डाउन होने से। सो, अगर इस प्रेजेंट टाइम की हम बात करें तो आप लोगों के दरमियान मुझे डिस्टेंस नज़र आ रहा है। आप में से कुछ लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस है, कुछ लोगों का किसी ऐप के थ्रू कनेक्शन बना है, सोशल मीडिया ऐप के थ्रू या किसी डेटिंग ऐप के थ्रू, मैरिज ऐप के थ्रू आप लोगों की बातचीत हुई, कनेक्शन बना। आप ये कहते होंगे कि आप मैरिज ऐप के थ्रू मुझे मिले या मिली और अब आप कह रहे हैं कि आपको डर है, आप कमिट करने के लिए रेडी नहीं हैं। ये बात भी आपको डाउट में डालती होगी और आप ये सोचते होंगे कि कहीं इंसान आपको धोखा तो नहीं दे रहे हैं, कहीं ये इंसान आप पर चीट तो नहीं कर रहे, कहीं ये सिर्फ इंजॉय करने के लिए उस ऐप पर आए हुए थे और सीरियस नहीं थे शादी के लिए, क्योंकि जिस तरह का इंप्रेशन वो दे रहे हैं, डर रहे हैं, चिड़चिड़ापन शो करते हैं शादी की बात पर, एकदम से घबराहट का शिकार और उनका अजीब सा वियर्ड बिहेवियर होने लग जाता होगा आपके सामने जब आप शादी की, कमिटमेंट की, रिलेशनशिप की बातें करते होंगे। तो ये चीज़ आपको उनके बारे में डाउट में डालती होगी कि ये इंसान शायद मेरा टाइम वेस्ट करना चाहते हैं या शायद ये इंसान मुझे चीट कर रहे हों या इनका इरादा शादी का था ही नहीं, बस मेरे साथ वक्त गुजारने का था। कुछ इस तरह की बातें आपके जहन में आती होंगी। बट मुझे आपकी तरफ से यहाँ पर बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट नज़र आ रही है, मुझे आपकी तरफ से बहुत ज़्यादा लव, बहुत ज़्यादा मैच्योरिटी नज़र आ रही है और आपके पर्सन की तरफ से उतनी मैच्योरिटी, उतना लव नज़र नहीं आ रहा। सो, जो मुझे रीडिंग में नज़र आएगा मैं वही आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। जो भी मुझे नज़र आता है कार्ड्स में मैं हमेशा आप लोगों के साथ वही शेयर करती हूँ। तो अगर आपको लग रहा है ये आपके कनेक्शन की एनर्जी नहीं है तो आप वीडियो को बंद कर सकते हैं ऑब्वियसली, बट जो लोग रेजोनेट कर रहे हैं ये आप लोगों के लिए मैसेजेस आ रहे हैं। तो मुझे ये नहीं लग रहा कि ये इंसान आपको चीट कर रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पर कोई चीटिंग की एनर्जी नहीं है। I just feel कि बस उनको एक घबराहट है। मैं बेस्ट वे में पता नहीं एक्सप्लेन कर पाऊँगी या नहीं, बट किसी ना किसी तरह होता है, कुछ लोगों को ना घबराहट होती है शादी के नाम से एकदम से। वो कहते हैं कि ये बहुत बड़ा डिसीजन है, हमने ऐसे ही जंप नहीं करना है इसके अंदर, ये दिस इज़ समथिंग वेरी, किस तरह मैं एक्सप्लेन करूँ, बस उन्हें डर लगता है कमिटमेंट की बात से, शादी से, बस वो डरते हैं। इसका रीज़न ये भी हो सकता है कि उनके माँ बाप की सही नहीं चली शादी, उनके बहुत से फ्रेंड्स में उन्होंने देखा शादियाँ नाकाम हो रही हैं, या बहुत ज़्यादा कंट्रोलिंग हस्बैंड हैं या कंट्रोलिंग वाइफ हैं, दूसरे की ज़िंदगी को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है एक, एक पार्टनर कनेक्शन में। मे बी अपने इर्द गिर्द वो बहुत से लोगों को देख देख कर ना एकदम से ये डर शायद उनके सबकॉन्शियस में बैठ गया है कि पता नहीं हर कोई ही दूसरे को कंट्रोल करने की कोशिश करता है और रिलेशनशिप में जाना ऐसे होता है कि एक जेल में चले गए हैं और एक पिंजरे में बंद हो गए हैं। हो सकता है कि आपके पर्सन के इर्द गिर्द इस तरह के लोग हैं, इसलिए भी वो बहुत ज़्यादा डरते हैं। नाकामी उनके ख़ानदान में डिवोर्स का रेशो बहुत ज़्यादा है, इसलिए वो कहते हैं कि मैंने ये डिसीजन अभी नहीं लेना है, मेरे थर्टी फाइव एज क्रॉस करने के बाद मैंने ये वाला डिसीजन लेना है। कोई ना कोई उन्होंने टाइमलाइन दी होगी अपने आप को, कुछ ना कुछ तो उन्होंने सोच रखा है कि मुझे अभी नहीं करना है, मुझे अपनी ज़िंदगी इंजॉय करनी है, मुझे ज़िम्मेदारियाँ अभी शायद नहीं लेनी है, शायद ये सोचा हो उन्होंने। तो डिफरेंट चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ जो आपके पर्सन के जहन में इसमें से कोई एक हो सकती है। वैसे तो एक्स वाई ज़ी कोई भी हो सकती है, बट इनमें से भी कोई बात शायद उनके जहन में हो सकती है जिसकी वजह से वो इतने ज़्यादा रिलक्टेंट हैं और एकदम से अजीब बिहेव करते हैं, शादी की बात पर चिड़चिड़े हो जाते हैं। तो इसमें कोई शक नहीं है कि ये इंसान आपके साथ कनेक्शन फ़ील करते हैं, उनके दिल में बहुत रोमांटिक फीलिंग्स भी हैं आपके लिए। कन्फेस भी हो सकता है कुछ लोगों के लिए उन्होंने कन्फेस कर दिया हो प्यार, आपसे कहते हो कि just go with the flow, इतना मत सोचा करो, सेंसिटिव ना हो, हर वक्त इसी बात पर डिस्कशन ना किया करो, ये आपसे वो कहते होंगे। बट डीप डाउन वो टेंशन लेते हैं कि मैंने एक इंसान को अपने साथ लटकाया हुआ है, मुझे उसको एकदम से हर्ट नहीं करना, मुझे ये उसको यानी नाकामी नहीं देखनी है मुझे इस कनेक्शन की। वो ये भी सोचते हैं, ऐसा नहीं है कि वो सोचते नहीं हैं फ्यूचर के बारे में, सोचते हैं बट आपके साथ डिस्कस नहीं करते हैं। तो वो सोचते हैं कि जब सबको पता चलेगा क्या सोचेंगे, क्या कहेंगे, वो ये सोचते हैं, सबको बताएंगे कि दिस इज़ माय पर्सन, कैसा रिएक्शन होगा लोगों का, हमारे कपल को पसंद करेंगे, क्या कहेंगे, क्या कमेंट्स देंगे, इस तरह की सारी बातें ये इंसान सोचते हैं। और क्योंकि ये कार्ड यहाँ पर प्रेजेंट है, जिसका मतलब ये है कि ये इंसान सोचते हैं सेटल डाउन होने का, आगे बढ़ने का आपके साथ, बट ये इंसान बहुत जल्दी में नहीं है। ये इंसान अपना पूरा स्वीट टाइम लेना चाहते हैं उस पॉइंट तक पहुंचने में। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि ऑलरेडी उन्होंने बड़ा टाइम आपका ले लिया है, बट कुछ लोगों के लिए मुझे नज़र आ रहा है कि आपके इस रिलेशन को एक साल हुआ है या दो साल हुए हैं और आपके मन में अब सवालात आ रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं डीपली। ये क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी आपकी है, चाहे आप मेल हो या फीमेल। तो मुझे आपकी इन्वॉल्वमेंट, आपकी एफर्ट बहुत ज़्यादा नज़र आ रही है। आप कुछ एक्स्ट्रा कर रहे हैं अपने पार्टनर के लिए, आपकी तरफ से एक्स्ट्रा एफर्ट्स मुझे नज़र आ रही हैं और आपके पर्सन की तरफ से उतनी नज़र नहीं आ रही। जब मैंने ये कहा तो अलेवन अलेवन हो रहे थे वीडियो में, और आप देखिए कि अलेवन अलेवन कार्ड से शुरू हुआ था आपका, आपकी रीडिंग। तो हो सकता है कि ये इंसान आपके सोलमेट हैं या इनके साथ आप एक सिग्निफिकेंट कनेक्शन फ़ील करते हैं रिगार्डलेस ऑफ लेबल्स। हो सकता है कि आप कहते हो कि दिस इज़ माय पर्सन, यही वो इंसान है जिसकी मुझे तलाश थी, मुझे इसी के साथ चलना है, मैं चाहती हूँ या चाहता हूँ कि यही कनेक्शन वर्क करे, आप ऐसा सोचते होंगे। <clears throat> सो, अगर इस प्रेजेंट टाइम की बात की जाए तो मुझे लगता है कि वही कमिटमेंट की बात पर या कन्फेशन की बात पर, इस इससे मिलती जुलती किसी बात पर आप लोगों के दरमियान एक ब्रेक आया हुआ है।
और ये इंसान थोड़ा सा वियर्ड बिहेव इन्होंने किया और नाराज़गी हो गई आप लोगों के दरमियान। तो मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि आप दोनों के दरमियान इस वक्त नाराज़गी चल रही है, लेकिन आप दोनों की ये नाराज़गी बहुत जल्दी ख़त्म होने वाली है, मुझे ये नज़र आ रहा है। सो, अभी हम कुछ चैनल मैसेजेस भी देखेंगे आपके पर्सन की तरफ से, उनका नेक्स्ट एक्शन पहले देख लेते हैं। मुझे अगर आप लोगों की बातचीत चल भी रही है ना तो बड़ी ऑकवर्ड सी सिचुएशन या ऑकवर्ड साइलेंस आप लोगों के दरमियान पैदा हुई हुई है। मुझे ये भी लग रहा है कि अब क्या बात करें, राइट? एकदम से ऑकवर्ड सिचुएशन हो जाती है। जैसे अब मैं इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगी, बट ये है हमारे पास जर्नी का card. So it's a long road, आपके पर्सन ये सोचते हैं। तीन कार्ड्स हमारे पास आ गए हैं और ये तीनों हम रख लेंगे। सबसे नीचे है स्ट्रेटजी, तो ये इंसान प्लानिंग के साथ चलना चाहते हैं ज़िंदगी में, एकदम से, जैसा मैंने आपको पहले भी बोला था ना, जल्दी में नहीं है, जंप नहीं करेंगे। कॉर्नुकोपिया नंबर 11, सो इसमें उनको कोई शक नहीं है कि बड़ी अबंडेंस है, बहुत ज़्यादा। आपको एक तो सेल्फ लव के लिए भी कहा जा रहा है और मुझे ये भी फील हो रहा है कि आप भी शायद आपकी वजह से वो सीख रहे हैं सेल्फ लव। नंबर 37 ये है थर्ड चाक्रा, सोलर प्लेक्सस चाक्रा, ये भी लियो एनर्जी है। फिर यिन एंड यांग है नंबर 22। सो आप देख लें कि ये 2 2 भी एक तरह से 11 11 होता है और ये भी 11 11। तो बहुत ज़्यादा I feel कि आप दोनों एक दूसरे से डिफरेंट हैं कुछ मामलों में, बट स्टिल एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं। बिल्कुल ब्लैक एंड वाइट की तरह, वाइट ब्लैक में मिल नहीं सकता, ब्लैक वाइट में मिल जाए तो वाइट भी ब्लैक हो ही जाता है। I don't know, but ये दोनों बहुत डिफरेंट हैं कलर्स, राइट? इनकी अपनी अपनी एक पहचान है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों बिल्कुल इस तरह से डिफरेंट हैं एक दूसरे से बहुत ज़्यादा, बट एक दूसरे को बहुत ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट करते हैं। तो मुझे लगता है आप में से कोई इस बहस में फंस चुका है कि ब्लैक वाइट में जाए और वाइट ब्लैक में जाए तो क्या हो। ब्लैक वाइट में जाए तो भी ब्लैक हो जाता है, वाइट ब्लैक में जाए तो भी ब्लैक हो जाता है। <laughs> सो एनीवे, ये एक बहुत लंबी बहस है, बट बेसिकली ये बात है कि आप दोनों एक दूसरे से हैं बहुत डिफरेंट, बट एक दूसरे को बहुत अट्रैक्ट करते हैं और कॉम्प्लीमेंट करते हैं। ये जो डिफरेंसेस हैं ना आप लोगों के दरमियान, इसी वजह से आप दोनों बहुत ज़्यादा एक दूसरे के करीब आए हैं। तो मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपके पर्सन का नेक्स्ट एक्शन की जहाँ तक बात है ना, ये इंसान आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं और वो कह रहे हैं कि रिलेशनशिप के ऊपर फोकस करो फ़िलहाल, जो हमारी जर्नी है ना, जो हमारा रास्ता है, फ्यूचर के बारे में सोच सोच के इस रास्ते को तुम एंजॉय नहीं कर पा रहे या कर पा रही, तो इस रास्ते को, इस जर्नी को एंजॉय करो। आपके पर्सन ने आपसे ये एग्जैक्ट वर्ड्स कहने हैं। अब मुझे लग रहा है वो आपसे ये कहेंगे और वो ये भी कहेंगे कि I am very confident.
मुझे ये भी फील हो रहा है कि वो जो उनके अंदर एक डर है ना, जो हम बात कर रहे थे फियर ऑफ कमिटमेंट, वो अपने दिल से दिल से निकालने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये कॉन्फिडेंस का कार्ड है। इसका मतलब होता है गोइंग फॉर इट, राइट। किसी भी चीज़ से डरे बिना आप आगे बढ़ रहे हैं कॉन्फिडेंस के साथ पूरे। तो मुझे लग रहा है कि ये इंसान, इनको कुछ चीज़ें रियलाइज़ होंगी इन नियर फ्यूचर, और ये इंसान उस डर में से निकालेंगे ख़ुद को, निकल आएंगे उस डर में से जो फियर ऑफ कमिटमेंट है। और ये जो कॉर्नुकोपिया का कार्ड आया है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा हमें फल वगैरह नज़र आते हैं, तो ये हेल्थ से रिलेटेड मैसेज भी हो सकता है और इसका नंबर भी 11 है। तो 11 11 आज की रीडिंग में बहुत ज़्यादा है और हो सकता है कि 11 11 आपको बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा हो। तो ये आप लोगों के लिए साइन हो सकता है कि एक नया गेट वे, एक नया रास्ता आप लोगों के लिए ओपन अप हो रहा है, राइट। तो आपके पर्सन नेक्स्ट क्या करने वाले हैं, जैसा मैंने आपको बताया कि नेक्स्ट एक्शन उनका यही होगा कि वो आपसे ये कहेंगे कि तुम इस जर्नी के ऊपर फोकस करो कि ये कितनी खूबसूरत जर्नी है, मैं जब तुम्हारे साथ हूँ तो तुम्हें क्या टेंशन है कि कमिटमेंट जल्दी हो या लेट हो, थोड़ा सा टाइम दो चीज़ों को, और मुझे भी थोड़ा सा you know strategise करने दो, प्लानिंग करने दो, प्लानिंग के साथ मैंने चलना है। स्ट्रेटजी का कार्ड आया था हमारे पास। तो आपके पर्सन आपसे ये कहेंगे कि मुझे प्लानिंग करने दो। दो और कार्ड्स हम लेते हैं और ये देखिए ट्रू लव एंड सेपरेशन। तो ये इंसान आपसे ये कहेंगे कि वो आपसे प्यार करते हैं, अभी आप लोगों की सेपरेशन कुछ लोगों की चल रही है, सेपरेशन नहीं भी चल रही है तो शायद बातचीत बहुत अच्छी नहीं है इस वक्त आप लोगों की चल रही है। आपके पर्सन आपको इग्नोर कर रहे हैं या गोस्ट करते हैं या लेट रिप्लाइज, कुछ इस तरह की चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं। लेकिन मुझे लगता है कि चीज़ें ठीक हो जाएंगी। मुझे कोई बहुत बड़ा एक्शन लेते हुए आपके पर्सन नज़र नहीं आ रहे हैं, लेकिन मुझे ये ज़रूर नज़र आ रहा है कि हाँ, वो आपसे कम्युनिकेट करने की कोशिश करेंगे कि देखो इतना ज़्यादा परेशान ना हो चीज़ों के बारे में। Wow, okay, express your love, heart to heart conversations and then romantic feelings. जिन लोगों ने कन्फेस नहीं किया है, आपके पर्सन आपसे अपना लव कन्फेस करने वाले हैं। दिस इज़ सो अमेजिंग कि ये इंसान आपसे आ, प्यार का इजहार कर लेंगे। कुछ लोगों के लिए मुझे ये नज़र आ रहा है, कुछ लोगों के लिए मुझे ये नज़र आ रहा है कि वो ऐसे अंदाज में आपसे बात करेंगे जैसे पहले कभी नहीं किया या पहले कभी नहीं की है, जिस तरह से डीप डीप फीलिंग्स अपनी आपसे एक्सप्रेस करेंगे जैसे पहले कभी नहीं की हैं। तो जहाँ तक उनके एक्शन का सवाल है, मुझे पहले नज़र नहीं आ रहा था, बट आप देखें स्पिरिट ने कितना डिवाइन मैसेज हमें दिया है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये इंसान ऐसे अंदाज में बात करेंगे जैसे पहले कभी नहीं की, जिसका आपको इंतज़ार था, जिस तरह आप करते हैं इतने प्यार से, पूरे दिल से, और ये इंसान भी अपने दिल की बात आपसे शेयर करेंगे, जो भी उनके ज़िंदगी के <clears throat> एक्सक्यूज़ मी हालात चल रहे हैं, कुछ ऐसा जो जिस तरह पहले उन्होंने नहीं कहा। बस मैं इस तरह आपको बता सकती हूँ जो मुझे यहाँ फ़ील हो रहा है कि जो पहले उन्होंने जिस तरह नहीं की ना बात, उस तरह ये इंसान अब आपसे बात करेंगे और बहुत प्यार से, बहुत अपने डीप इमोशंस रखेंगे आपके सामने, मुझे ये नज़र आ रहा है।
<clears throat> क्योंकि मुझे लगता है ये इंसान हमेशा इनको प्रॉब्लम फील होता है अपने डीप इमोशंस बताने में, तो इस बार ये आपको बताएंगे अपनी फीलिंग्स, क्या फील करते हैं, क्यों फील करते हैं। <clears throat> दो कार्ड्स हम आपके लिए और लेंगे इसमें से। आपके लिए गाइडेंस क्या हो सकती है? We have no. So no का मतलब है now is not the right time. आपके पर्सन आपको यही कहेंगे कि now is not the right time, थोड़ा सा वेट करो। ओ माय गॉड, सीरियसली, अभी मेरे मुंह पर वेट का लफ्ज़ है और वेट का कार्ड आ गया। वो आपसे ही कहेंगे कि प्लीज़ थोड़ा सा वेट करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, जब तुम्हें पता है कि मुझे तुमसे प्यार है, थोड़ा सा इंतज़ार कर लो मेरा, और हम कहीं नहीं जा रहे एक दूसरे से दूर, हम एक साथ हैं, <clears throat> मैं तुम्हारे साथ हूँ, मुझे तुमसे प्यार है, तुम्हें मुझसे प्यार है, तो थोड़ा और वेट कर लो, जितना तुमने अभी तक इतना वेट किया थोड़ा सा और कर लो, बस हमारा टाइम आएगा, बस थोड़ा सा वेट और कर लो। ये इंसान आपसे ये कहेंगे। अमेजिंग मैसेज वेट का। तो अब हम ये देखते हैं आपके पर्सन की तरफ से चैनल्ड मैसेजेस। पास्ट एनर्जी भी आ सकती है, प्रेजेंट एनर्जी भी आ सकती है। क्या कहेंगे आपसे या क्या कह चुके हैं आपसे? स्पिरिट, ये बहुत सारे हैं। It was not an accident, आपसे मिलना कोई एक्सीडेंट नहीं था, ये हमारी डेस्टिनी में था, वो कह रहे हैं। My family is important to me, it's hard for me to balance things between you and my family. तो हो सकता है एक फैमिली का फैक्टर है, आजकल वो अगर आपको टाइम नहीं दे रहे हैं तो उनकी फैमिली में या तो कोई इवेंट आने वाला है विद दिस 1111 कार्ड, हो सकता है किसी की शादी उनके बहन भाइयों में से किसी की, या आ, कोई ना कोई फंक्शन फैमिली का आ रहा है, या फैमिली के साथ कहीं ट्रैवल कर रहे हैं, तो कुछ ना कुछ उनकी फैमिली में चीज़ें हो रही हैं जिसकी वजह से वो बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं, बिज़ी हैं आजकल बहुत ज़्यादा। I know how to fix things, waiting for the right time. So वो जानते हैं कि वो कैसे फिक्स कर सकते हैं सारी सिचुएशन को, और वो करेंगे, वो राइट टाइम का वेट करें। हो सकता है वो इस फंक्शन का वेट कर रहे हैं कि ये फंक्शन जब हो जाएगा कंप्लीट आराम से, फिर वो आपसे बात करेंगे। I tried to forget you, so maybe उन्होंने आपको भुलाने की कोशिश की, अगर तो आप लोग सेपरेशन में हैं ना, ये मैसेज उनके लिए, लेकिन वो आपको भुला नहीं पाए। I am really bad at commitment, amazing. Commitment issues तो उनके वैसे भी हैं, हमने देखा, फियर ऑफ कमिटमेंट, और वो मान रहे हैं इस बात को कि मुझे पता है कि मैं कमिटमेंट में अच्छी नहीं हूँ या अच्छा नहीं हूँ, जो मैंने तुमसे वादे किए हैं वो भी पूरे नहीं किए, अपनी कमिटमेंट्स में पक्का नहीं हूँ या पक्की नहीं हूँ, लेकिन वो कोशिश करेंगे चीज़ों को फिक्स करने की। ओ my God, I tried to forget you and I tried to forget you. Maybe आप दोनों ने एक दूसरे को भुलाने की कोशिश की लेकिन नहीं भूल सके। आप दोनों एक दूसरे को भुलाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन नहीं भुला पा रहे हैं और उतना ही स्ट्रांगली एक दूसरे के लिए फील कर रहे हैं और इसीलिए ये कार्ड्स आए हैं, कन-, heart to heart conversations, express your love and romantic feelings. ये तीन स्ट्रॉन्ग एनर्जीज इसलिए यहाँ पर आई हैं कि आप कोशिश करें एक दूसरे को भुलाने की, नहीं भुला पाएंगे और वापस एक दूसरे की ज़िंदगी में आएंगे, नहीं जा पाएंगे एक दूसरे से दूर। I feel safer in the silence. So फ़िलहाल उन्हें खामोशी में सेफ फील हो रहा है बिकॉज उनके पास कहने को कुछ नहीं है। Would you give me a chance to make things right between us? ये भी देखिए, हाउ टू फिक्स थिंग्स, वो जानते हैं कैसे फिक्स करना है। और फिर ये देखें, उनको एक और चांस चाहिए चीज़ों को ठीक करने के लिए और बैलेंस लेकर आने के लिए। फैमिली जो भी चल रहा है ना, वर्क भी हो सकता है उनका, बैलेंस नहीं क्रिएट कर पा रहे हैं, हार्मनी, लेकिन वो कोशिश करेंगे। मुझे लग रहा है कि ये वाला मैसेज कुछ लोगों के लिए बहुत स्ट्रांग है कि उनका कोई फैमिली फंक्शन कुछ ना कुछ हो रहा है फैमिली में, जिसको वो निपटाने के बाद आपकी तरफ आएंगे, अगर तो सेपरेशन चल रही है। और अगर टाइम कम दे रहे हैं आपको तो जैसे ही फंक्शन हो जाएगा, चीज़ें हो जाएंगी, फिर ये इंसान आपको टाइम देंगे। सो, अब हम आपके येस एंड नो क्वेश्चन पर आने लगे हैं। साथ आपके लिए लेटर्स और नंबर्स होंगे। आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है। Life path number, house number, car number. So शुरू करते हैं। अच्छा, वैसे मैंने एक चीज़ नोटिस की है कि सारा दिन मेरा गला बिल्कुल ठीक रहता है, जैसे ही मैं रिकॉर्डिंग करने के लिए <laughs> बैठती हूँ मेरा गला ख़राब होने लग जाता है। I don't know ऐसा क्यों है, मुझे लगता है मैं मैनिफेस्ट कर रही हूँ सोच सोच के ये। So let's start with your yes and no question. H, okay, ये चीटिंग हो गई है ना, फिर से शुरू करते हैं। Five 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 A G, number six four four four. आपका आंसर आया है no way, it's a no. और आपने देखा था ना यहाँ पर भी नो आया था। So now is not the right time, spirit का ये कहना है शायद आपके लिए। B E R A B, then number ten, four four, W two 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 seven, V K two two two, Z four four four.
98 भी किसी के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। R number six A B, wow 11 11। आज के वीडियो में हमें बहुत ज़्यादा 11 देखने को मिला है। ओ गॉड, इसको हम फिर से, मैं इसको ठीक करती हूँ, ये जब हिल जाए ना। L L Q three eleven K Z Y seven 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 Y and J. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए। कोई वर्ड अगर आप बना सकें, आपका नाम आपके पार्टनर का नाम बन सकता है। देख लीजिए कैसे आपसे ये मैच करते हैं। सो ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना फ्रेंड्स। और वीडियो को लाइक ज़रूर दिया करें, इससे चैनल को ग्रो करने में हेल्प मिलती है। सो, अपना ढेर सारा आप लोगों ने ख्याल रखना है। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।